अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, आप देख रहे हैं sindhi Teacher। मैं आपको बुनियादी sindhi, basic sindhi, starting sindhi, sindhi कायदे अलिफ बे से पढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ। उसके बाद हमने स्टार्ट किया है क्लास 3 टू क्लास 10। रोज़ाना एक चैप्टर पढ़ेंगे, उस चैप्टर के साथ साथ में urdu tarjuma भी करेंगे और उसमें जो भी एक्सरसाइजेस होंगे, question answer, fill in the blanks, वो भी साथ साथ में करते जाएंगे। इसी तरह हमने क्लास 3 तरतीब से कंप्लीट कर दिया था, फिर क्लास 4, अब क्लास 5 चलता आ रहा है। सारे क्लासेस की अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप अपनी क्लास के मुताबिक जाके पढ़ सकते हैं। इसी तरह हमने लास्ट वीडियो में sindhi की बुक क्लास 5 में chapter 18 कंप्लीट कर दिया था। आज हम पढ़ेंगे chapter 19, जिसे सबक उणियों पढ़ते हैं sindhi में, सबक उणियों। आज हमारे पास चैप्टर का टाइटल है सच ॻाल्हाए, मतलब सच बात, सच बात कहें, सच कहें, सच बात। इसका मतलब होता है, सच का मतलब सच होता है और गाल का मतलब होता है बात। और ये एक बेत है, ये एक नज़म है। ये स्कूल की एक पिक्चर बनी हुई है और इसमें स्टूडेंट्स को मास्टर साहब पढ़ा रहे हैं और इसी के बारे में पढ़ा रहे हैं। जॾहिं ॻाल्हि कहिड़ी बि कंहिंसां कजे, कोई जब भी कोई बात किसी से करें, जॾहिं का मतलब होता है, जॾहिं का मतलब होता है जब, ॻाल्हि का मतलब होता है बात और कहिड़ी का मतलब होता है कैसी भी, कैसा कजे किसी से भी करें, कैसी भी बात किसी से भी करें जब भी। धणी जो रखे ख़ौफ़ सच चए ॾिजे, धणी कहते हैं अल्लाह ताला को, परवरदिगार को। अल्लाह ताला का खौफ रखकर सच ही बोलो, सच चए ॾिजे, सच बोलो। सदाई उहे वाट सच जी हलो, सदाई मतलब हमेशा, उही का मतलब होता है आप, हमेशा आप सच के रास्ते में चलो। वाट का मतलब होता है रास्ता और हलो का मतलब होता है चलना। हमेशा आप सच के रास्ते में चलो। अतो सच चवण मां भला शक भलो, सच जो है सच कहना बिलाशक, आ, मतलब कोई डाउट नहीं, बिलाशक वो भला है, इंसान के लिए अच्छा है, भला है। अकाबल अकल मां अकाबिर जी आ आयो उही, अकल में जो है अकाबिर को आप पहुंच जाओ। न ॾियो कूड़ के जा, जा जी में तुही, यानी कि आपको आप अकल में अकाबिर को पहुंच जाओ और आप ये सोचे कि मैं अपने अंदर झूठ को जगह नहीं दूंगी। तो न ॾियो कूड़ के जा जे में तो ही, ना देना, कूड़ कहते हैं झूठ को, ना दो झूठ को, जा मतलब जगह, जी मतलब कहते हैं दिल को कहते हैं कि ना दो जगह झूठ को अपने दिल में आप। ये उही का मतलब होता है आप और तुही का मतलब होता है तुम, ठीक है।
लॻे सच चवण तो ॾुखियो पिण अव्वल, लगता है बोलना सच पहले मुश्किल। इसका इसी तरह से तर्जुमा है, लेकिन अब इस तरह से करें। सच बोलना शुरू में बी मुश्किल, पेड़ का मतलब है बे है छोटी है बी, और अव्वल का मतलब होता है शुरू, चवण का मतलब होता है बोलना। मगर उन जो आखिर अजब आह पल, मगर आखिर में उसका अजब है फल। सदाई तो सरहो गुजारे सच्चार, हमेशा जो है खुशी से ज़िंदगी गुजारता है सच बोलने वाला। सरहों का मतलब होता है खुशी। सदा आह कूड़ो ख़राब एन ख्वार, हमेशा जो है झूठा शख्स ख्वार होता है और ख़राब होता है। करे बाज पंहिंजी सजे ते ॾणी सच्चे ते ॾणीअ, अल्लाह ताला पर अपने परवरदिगार पर तवज्जो करो, अप, तवज्जो करो अपने परवरदिगार सच्चे परवरदिगार पर, अपने अल्लाह ताला पर। बाज का मतलब होता है तवज्जो, पंहिंजी का मतलब होता है अपने, और सच्चे का मतलब होता है सच्चा। अल्लाह ताला पे भरोसा करो सच्चा वाला। मिले आबरूपण सच्ची के गणे, मिलता है इज्जत भी सच बोलने वाले को बहुत ज़्यादा। मिले आबरू, आबरू का मतलब होता है इज्जत, पेड़ का मतलब होता है बे है छोटी ये बी, सच्चे के गणी सच कहने वाले को, गणी का मतलब होता है ज़्यादा, सच कहने वाले को ज़्यादा इज्जत मिलती है। फिर से करेंगे। जॾे ॻाल्हि के बा कैसा कजे, किसी से भी कोई भी बात कहना चाहें या कहें, धणी जो रखे खौफ सच चए ॾिजे, अल्लाह ताला का खौफ रखकर उस, उसको सच कहें। सदा ही उन्हें वाट सच जी हलो, सदा ही आप जो है सच के रास्ते पे चलो। अतो सच चवण मां भला शक भलो, जो है सच कहना हमेशा बिला शक भला होता है। अकल में अकाबिर जी आयो उन्हें, अकल में अकाबिर को पहुंच जाओ आप। न ॾियो कूड़ के जा जे में तुही, ना देना झूठ को जगह दिल में अपने तुम। लॻे सच चवण तो ॾुखियो पिण अव्वल, लगेगा सच भी शुरू में मुश्किल। मगर उन जो आखिर अजब आह पल, मगर आखिर में उसका अजब है पल। सदाई तो सरहो गुजारे सच्चा, हमेशा जो है सच बोलने वाला इज़्ज़त खुशी वाली ज़िंदगी गुजारता है। सदा आह कूड़ो ख़राब एन ख्वार, और हमेशा झूठ बोलने वाला ख़राब और ख्वार ज़िंदगी गुजारता है। करे बाज पंहिंजे सच्चे ते धणी, अपने तवज्जो करो अपने प्यारे परवरदिगार, अपने सच्चे परवरदिगार पर। मिले आबरो पण सच्चे के गणी, मिलता है इज़्ज़त फिर सच बोलने वाले को बहुत ज़्यादा। इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे।
ये है इसके मश्क। फर्स्ट है हेठियनि सवालनि जा जवाब ॾियो। ये तीन सवाल हैं, इनके जवाब देने हैं। हेठियनि शेरनि खे मुकम्मल करियो। ये शेर जो है मुकम्मल करने हैं, जो हम पीछे से पढ़ के नज़म को, बैत को ये पूरा कर सकते हैं। सदा ही उहे वाट डैश जो हलो जे हलो सच जे हलो अतो सच चवण मां डैश भलो भला शक भलो। ये खाली जगह हो गए। हेठियनि लफ़्ज़नि जा हम आवाज़ लफ्ज़ लिखो। हलो का होगा भलो, जो पीछे से हमने लिखा है, उही का होगा तुही, सचार का होगा ख्वार और दणीय का घणी। ये मतलब कह रहे हैं कि एक आवाज़ जैसे अल्फाज लिखे। अब ये तीन सवाल हैं, इनके जवाब मैंने कॉपी में लिखे हैं, अभी बताऊंगी। फर्स्ट है सच ॻाल्हाइण मां कहिड़ा फ़ाइदा आहिनि। सच बोलने में क्या फ़ायदा है। सच ॻाल्हाइण सां हर माण्हू ऐं समाज मां ॾाढो इज़्ज़त मिलंदो। सच बोलने से हर शख्स और समाज में आपकी इज़्ज़त मिलती है, आपको इज़्ज़त मिलती है और अल्लाह ताला बा खुश थींदो आहे और अल्लाह साईं भी खुश होता है, अल्लाह ताला भी खुश होता है आपसे। कूड़ मां कहिड़ो नुक़सान आहे? कूड़ मां ॾाढो नुक़सान आहिनि। कूड़ मां ज़्यादा नुक़सान है, बहुत ज़्यादा नुक़सान है। कूड़ो माण्हू ते को बि माण्हू भरोसा कोन कंदा। झूठे शख्स पर कोई झूठे शख्स पर कोई भी शख्स भरोसा नहीं करता ऐं इज़्ज़त भी कोन ॾींदा और ना ही इज़्ज़त करता है, ना ही इज़्ज़त देता है। सचार जी हयाती कीअं थी गुज़रे? सच, सच बोलने वाले की ज़िंदगी किस तरह से गुजरती है। सचार जी हयाती सदाई तो सरहो गुज़रे। सचार जो सच बोलने वाला है उसकी ज़िंदगी, हयाती कहते हैं ज़िंदगी को, हमेशा, सदाई का मतलब होता है हमेशा, सरहो गुज़रे मतलब खुशी से गुजरता है। सचार के इज़्ज़त आबरू मिलंदो, सच बोलने वाले को इज़्ज़त आबरू भी मिलती है। इसी के साथ ये चैप्टर मुकम्मल कंप्लीट हो गया है। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों और क्लासमेट के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।